गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? I hope आप सब लोग अच्छे होंगे। मैं भी अच्छी हूँ। आज है दिन फ्राइडे और अभी मॉर्निंग के बज चुके हैं साढ़े सात। अनन्या भी उठ चुकी हैं और इनकी वंशु भी तैयार हो रही हैं स्कूल के लिए। सर्दी के मौसम में मॉर्निंग में जल्दी उठना बहुत प्रॉब्लम करता है, खासकर बच्चों के लिए। वंशु स्कूल के लिए जा रही हैं, पर बहुत ज़्यादा परेशान करके जाती हैं, उन्हें नींद बहुत आती है सुबह। और आज मैं मॉर्निंग में बना रही हूँ पत्ता गोभी की सब्ज़ी और बथुआ के पराठे। एक तरफ़ दो चढ़ा दिया हुआ है और ज़्यादा कुछ नहीं बना रही हूँ क्योंकि सर्दी की वजह से खाना जो है वो डेली बच जाता है। दिन छोटा होता है तो इसलिए खाना बच जा रहा था, इसलिए मैं मॉर्निंग में थोड़ा ही खाना बना रही हूँ कुछ दिनों से। और शाम को नाश्ता बना देती हूँ और रात में फिर खाना हो जाता है, इसलिए मैं खाना मॉर्निंग में थोड़ा ही बनाऊँगी। तो ये बथुए की सब्ज़ी है, नॉर्मल जैसे बनाते हैं वैसे ही बना रही हूँ, कुछ नए तरीके से नहीं बना रही हूँ। हम हाउस वाइफ्स के लिए क्या होता है कि बोलते हैं कि आप कोई भी काम ऐसे ही कर लेते हो, पर ऐसा नहीं है। हाउस वाइफ हो या फिर वर्किंग वुमेन या कोई भी हो, बिना प्लानिंग के कोई काम नहीं हो पा होता है। प्लान करके ही चलना होता है, तभी सारे काम सही समय पे ये टाइम से सही से हो पाते हैं। मॉर्निंग में मुझे भी काम करना होता है तो मैं रात में ही प्लानिंग करती हूँ कि मुझे मॉर्निंग में ये बनाना है और ऐसे करना है, इतने टाइम पे करना है, तब जाके काम हो पाते हैं। थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो जाता है क्योंकि टाइमिंग ही ऐसी है, सर्दियाँ चल रही हैं तो आलस भी आ जाता है, लेकिन फिर भी पूरी कोशिश रहती है कि प्लानिंग के हिसाब से ही काम हो, नहीं तो बच्चे टाइम से स्कूल कैसे जाएंगे, कोई भी काम टाइम से नहीं हो पाएगा। इसलिए ये गलत है कि हाउस वाइफ्स टाइम से, से या प्लानिंग से काम नहीं करती हैं। बहुत ही ज़्यादा प्लानिंग से काम करना पड़ता है और हाउस वाइफ्स को, तब जाके सारे काम हो पाते हैं। और आज जो बथुए का पराठा है ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होता है। और आपको पता है कि बथुआ जो है उसको उगाना नहीं पड़ता है, ये खुद ही आलू के बीच में, सरसों के बीच में अपने आप से उगाता है। तो ये स्वयं से उगी हुई हुआ साग है, जो खाने में बहुत टेस्टी होता है और साथ में ही ये हेल्दी भी बहुत होता है। तो सर्दियों में बहुत आसानी से मिल जाता है तो मैं अक्सर इसे बनाती रहती हूँ। और अभी मैंने कुछ दिन पहले इसकी सब्ज़ी बनाई थी और आज मैं इसके पराठे बना रही हूँ और सिंपली पराठे बना रही हूँ, जैसे सारे पराठे बनते हैं। मैंने इस बार उबाल के नहीं बनाया हुआ है, डायरेक्ट आटे में मिलाकर बनाया हुआ है। वही डेली के मसाले डालकर और प्याज व्याज डाल के बनाया हुआ है और ये आटा गूँथ किया है। अनन्या आके देख रही हैं बार बार क्या है ये, और ये बच्चों के लिए मैंने अलग से आटा गूँथा है क्योंकि वंशिका को नहीं पसंद है कि उनको हरा पराठा दिया जाए, इसलिए मैंने उनके लिए अलग से किया हुआ है। इसलिए एक पराठा मैंने उनके लिए स्कूल के लिए तैयार कर दिया था। और ये मैं उनके पापा का टिफ़िन तैयार करने के लिए कर रही हूँ। अनन्या पूरा टाइम यहीं खड़ी रहती है मेरे लिए, बहुत दिक्कत होती है काम करने में। ये ये पूरा टाइम वो मुझे हटा के खुद खड़ी हो जाती हैं करने के लिए और ऐसे लगता डर लगता है कि कहीं चोट वोट भी ना लग जाए, लेकिन उनको देखना है कि मम्मी क्या कर रही हैं। पूरा टाइम किचन में रहना है। और ये इस तरह से ये बथुए के पराठे बन के तैयार हो गए हैं। और आज मैंने अभी नहाया नहीं है क्योंकि मॉर्निंग में साढ़े छः बजे मैं उठी थी और पहले इनको खाना देना ज़रूरी है क्योंकि अगर मैं लेट हो गई तो फिर नहाने लग जाऊंगी तो उनको लेट हो जाएगा। और ये मेरा नाश्ता तैयार हो चुका है और ये मैं किचन के बाद में थोड़ा सा काम कर रही हूँ। और अब आपसे मैं मिल रही हूँ अगले दिन सैटरडे को। और नींद बहुत तेज़ आ रही है क्योंकि रात में मैं देर से सोती हूँ तो सुबह नींद नहीं खुलती है जल्दी से। और मैं ये अब आज मैं बना रही हूँ गोभी के पराठे। कल मैंने बनाए थे, आपने देखे थे बथुआ के पराठे, और आज मैं बना रही हूँ गोभी के पराठे। तो सबसे पहले मैंने गोभी को धुल लिया था, धुल के वॉश करके मैंने उसको कद्दूकस करके नमक डाल के रख दिया हुआ है। और ये मैं उसके बाद मैं कढ़ी बनाऊंगी, तो इसकी कढ़ी के बनाने की तैयारी भी इन साथ में मैं कर ले रही हूँ। उसके बाद मैं नहाने धोने के लिए जाऊँगी। और ये इसमें मैंने नमक और हींग डाल के और फेंट के रख रख दूँगी ताकि ये अच्छे से फूल जाए, ताकि इसकी पकौड़ियाँ जो होंगी वो बहुत अच्छे से बनकर आएंगी और बहुत ही टे, टेस्टी स्पंजी बनेंगी। इसलिए मैंने उसमें ये सब डाला हुआ है। अभी मैं जा रही हूँ उनको उनको और उनके बच्चों उनको और बच्चों को उठाने के लिए। देख रही हूँ कि वो क्या कर रहे हैं।
और ये इसके बाद मैं उसकी तैयारी कर ले रही हूँ कढ़ी की। ये करी पत्ता निकाल के मैंने रख लिया हुआ है और अदरक और लाल लाल मिर्च सभी कुछ मैं निकाल के पहले से ही रख दे रही हूँ ताकि मैं बनाते समय मुझे कुछ भी निकालना निकालना ना पड़े। ये मेरा डेली का काम है और ये बिना प्लानिंग के नहीं हो पाता, होता है। तो सब पहले से ही सोचना पड़ता है कि क्या करना है। और ये मैं सारा दूध बाहर निकाल ले रही हूँ। क्या कहते हैं, कल रात को मैंने मलाई निकालना मैं भूल गई थी तो इस वजह से मैं मॉर्निंग में मलाई निकाल रही हूँ। और ये मैं मलाई निकालने के बाद में, मलाई निकालने के बाद मैं दूध को वापस फ्रिज में रख दूँगी और कुछ दूध मैं गर्म कर ले, लूँगी क्योंकि वंशु दूध दूध पिएँगी इस वजह से। और अभी मैं क्या कहते हैं, ये देखिए मेरी मलाई भी पूरी तरह से भर गई है। कोशिश ये है कि आज और कल में मैं अपनी मलाई से मक्खन निकाल लूँ। इसमें मैं, इस बार मैं थोड़ा अलग तरीके से निकालूँगी, मैं आपको दिखाऊँगी मैं कैसे मक्खन निकाल रही हूँ। आपको देखिएगा मैं अच्छे से कि मैं किस तरह से कर रही हूँ। मैं हर तरह से मक्खन निकाल लेती हूँ मथनी से, जैसे जैसे गाँव में निकाला जाता है और मिक्सर से, और ये सभी लोग निकाल लेते हैं और मैं भी इसी कर लेती हूँ। और इधर मैंने चाय चढ़ा दी है क्योंकि मॉर्निंग में मैं डेली कुछ दिनों से चाय नहीं बना पा रही थी, नहा के बना रही थी, लेकिन आज मैंने कहा चलो बिना नहाए चाय बना देते हैं, तो मैंने चाय चढ़ा दी है। और चाय में अदरक और चाय चीनी ये सब मैं पहले से डाल देती हूँ। और सिर्फ अदरक से जो है वो टेस्ट नहीं आ रहा है चाय का, इसलिए मैं थोड़ी सी चार पांच लौंगी और काली मिर्च भी डाल रही हूँ ताकि चाय में थोड़ा सा स्वाद आ जाए, क्योंकि सर्दियों में थोड़ा सा मसालेदार चाय अच्छी रहती है, इसलिए थोड़े से मैं खड़े मसाले इसमें डाल रही हूँ और और उसमें अदरक डाल रही हूँ। अदरक जो है वो थोड़ा ज़्यादा मात्रा में ही मैं डालती हूँ, सर्दियों का टाइम है इसलिए क्यों। और अब मैं झाड़ू लगा ले रही हूँ। उनके पापा ने बोल रहे हैं कि आज वो कोचिंग नहीं जा रहे हैं और वंशिका का भी हाफ डे हो गया है तो वो भी नहीं जा रही हैं। इस तरह से मैं मैं जल्दी उठ तो गई लेकिन और खाने की तैयारी भी मैंने कर ली, लेकिन अब दोनों लोग ही कह रहे हैं कि मैं नहीं जा रहा हूँ। तो फिर मैंने कहा ठीक है चलो फिर खाना थोड़ा लेट करेंगे। तो और कहा चलो इसमें मैं चाय पी लेती हूँ, क्योंकि मॉर्निंग में काम के चक्कर में मैं चाय वाय नहीं पी पाती हूँ, तो इसलिए मैंने कहा पहले चाय पी लेती हूँ। और उनके पापा आज नहीं गए तो मैंने कहा मंदिर साफ़ कर दो। मेरा मंदिर बहुत ज़्यादा गंदा हो गया है क्योंकि चूहे जो हैं हमारे यहाँ हैं और वो चूहे इस कदर परेशान किए हुए हैं कि मंदिर में बहुत ज़्यादा गंदगी कर दी थी और मुझे टाइम नहीं मिल पा रहा था सुबह जल्दी मंदिर साफ़ करने के लिए, इसलिए आज मैंने इनसे बोल दिया है। और ये मैं गोभी में मैंने जो नमक डाल के रखा हुआ था, देखिए कितना पानी निकला हुआ है, तो गोभी को पूरा मैंने इसका पानी निचोड़ के निकाल दिया हुआ है। और ये मैंने प्याज और अदरक लहसुन डाल के जो पकाया हुआ है, उसमें ये मैं गोभी अच्छे डाल के अच्छे से भून लूँगी। बहुत ज़्यादा भूनने की ज़रूरत नहीं है, थोड़ा मतलब थोड़ा सा हल्का सा कलरना है, गोभी जल्दी पक जाती है तो अच्छे से पक जाएगी। ये देखिए पक के तैयार हो गई है। अब इसमें मैं कुछ मसाले डाल दूँगी, जो डेली के मसाले होते हैं वो मैं मसाले इसमें डाल दूँगी। जैसे धनिया पाउडर है, जीरा पाउडर है, गरम मसाला है और हल्की लाल मिर्च है, ये सब मैं डाल दूँगी। डाल के अच्छे से इनको मैं भी मैं मिला लूँगी। थोड़ी सी मैं हल्दी भी डाल रही हूँ ताकि इसमें कलर आ जाए और टर्मरिक होती है इसलिए हल्दी हर चीज़ में डालना सही भी रहता है इसलिए। और इसको मैं ढक के थोड़ी देर पका लूँगी। ये देखिए मेरा मंदिर पूरा निकाल के मैं बहुत सारे भगवान जी नीचे आ, कर दिए गए हैं और उनकी सफाई कर रहे हैं। मुझे तो टाइम मिल ही नहीं पाता है, इनके पापा ही, ही दो तीन बार से मंदिर साफ़ कर रहे हैं और उसके बाद मैं पूजा कर देती हूँ। बच्चे भी उठ के खेल रहे हैं वहीं पे और मैं अब आटा गूँथ ले रही हूँ। आटा गूँथ के रख के फिर उसके बाद मैं नहाने के लिए जाऊँगी। और ये देखिए मेरा आटा गूँथ गया है और अब मैं नहा के आ चुकी हूँ। नहा के पूजा वूजा कर ली है मैंने। और ये मैं सबसे पहले कान्हा जी का भोग बना रही हूँ। कान्हा जी का भोग मैंने पहले से निकाल लिया था, छौंकने से पहले ही मैंने जो गोभी थी वो कच्ची गोभी निकाल ली थी। और मैं कच्ची गोभी के भी पराठे बना लेती हूँ, लेकिन वो पराठे मैं जल्दी ही नहीं बनाती हूँ क्योंकि वो उनका उतना अच्छा टेस्ट नहीं आ पाता है। लेकिन मैं आज कान्हा जी के लिए बिना प्याज के गोभी गोभी मैंने निकाली थी, बिना प्याज के बनाने थे क्योंकि उसमें मैंने कढ़ाई में मैंने प्याज डाला हुआ था, इसलिए मैंने इनको कच्चा ही इनके लिए किया हुआ है। ये भी बहुत टेस्टी रहते हैं। वैसे ही सारे मसाले डालकर अच्छे से बना लो तो ये अच्छे से बन जाते हैं और ये भी बड़े टेस्टी रहते हैं। थोड़ा सा जल्दी काम हो रहा है क्योंकि खाने में लेट हो गया है। जब कोई नहीं जाता है, घर में ही रहते हैं तो खाना थोड़ा लेट लेट हो जाता है बनने में। मैं भी थोड़ा सा आलस कर जाती हूँ कि नहीं अभी तो जाएंगे ही, तो इस वजह से मैं थोड़ा सा मैं भी लेट हो जाती हूँ। उसी के चक्कर में मेरा भी थोड़ा लेट हो गया कि मैं पहले मैं कपड़े उपड़े धुल लेती हूँ, नहा के फिर बनाती हूँ। नहीं तो फिर नहाने के बाद खाना करने सारा करने के बाद मैं कपड़े धुलती हूँ तो बहुत ज़्यादा कपड़े गीले हो जाते हैं मेरे। तो मैंने कहा छुट्टी है तो आज पहले नहा कपड़े पे धुल के फिर नहाते हैं, तो इस वजह से लेट हो गया है खाना खाना बनाने में। और ये देखिए मेरा ये कान्हा जी का पराठा बनना है और मैं इसमें मैं चाकू से बीच बीच में कट कट कर दे रही हूँ ताकि अच्छे से गोभी अंदर तक पक जाए और उसमें क्या कहते हैं गैस पास हो जाएगी तो फिर अच्छे से मतलब उसकी हवा पास हो जाती है तो अच्छे से उसमें पक जाती है गोभी। और ये मेरा गोभी के पराठा एक बन के तैयार हो गया है कान्हा जी का। अब इसके बाद बाकी के पराठे बन के तैयार हो जाएँगे। गोभी के पराठे हमारे यहाँ सब लोगों को बहुत पसंद किए जाते हैं। और ये देखिए, ये मेरा गोभी का मसाला है जो मैंने तैयार किया हुआ है। हरे धनिया डालने के बाद कितना अच्छा लग रहा है। और ये देखिए, ये मैंने पराठे बनाने शुरू कर दिए हैं। ये पराठा पराठे जो हैं, ये खरे खरे ही अच्छे लगते हैं और गरम गरम तो इसी में गरम। और ये मैं दूसरी तरह से पराठा बना रही हूँ, रोटी बेल के उसके ऊपर मैं गोभी रख के फिर उसके बाद दूसरी पतली रोटी ये देखिए अनन्या ने क्या किया, अनन्या यही पूरा टाइम अनन्या यही शरारत करती रहती हैं और पूरा गंदा कर देती हैं। अब मुझे इसको सही करना पड़ेगा। ये इनका डेली का काम है कि इस तरह से कोई ना कोई शरारतें ये करती ही रहती हैं और किचन में और मेरा काम बढ़ाती रहती हैं। तो इस तरह से ये गोभी का ये दूसरा वाला पराठा बना दिया है। इसको भी मैं इस तरह से कर लूँगी। मैं हर तरह का पराठा ट्राई करती रहती हूँ। तो उसी में ये भी है कि ये मैंने देखा हुआ था तो मैंने कहा चलो उसको ट्राई करते हैं कैसे बनता है। तो उसको भी मैं बनाने का ट्राई कर रही थी। अच्छा बन गया, इसको सही से बन गया, बस थोड़ा सा अनन्या ने खींच लिया, लेकिन वो फिर भी वो सही कर दिया मैंने। ये देखिए बन के तैयार हो गया और इसको अब हम सेक लेंगे। और ये देखिए, ये ये भी अच्छे से सिक जाएगा, लेकिन इसको सेकने में क्या था कि ये खुल रहा था क्योंकि ये रोटी जैसे जैसे तेल मिला रहा था। और ये देखिए, ये मेरा नाश्ता बन के तैयार हो गया है और आज मैं तीन बजे नाश्ता कर रही हूँ। अभी बज रहे हैं शाम के सात और वंशिका बाहर जाने की ज़िद कर रही हैं, तो मैंने मना कर रखा हुआ है कि नहीं अभी बाहर नहीं जाना है। तो वही बार बार ज़िद कर रही हैं कि नहीं मुझे बाहर जाना है, तो बोल रही हैं कि नहीं मुझे खेलना है खेलना है। तो खेलना इनको ज़्यादा ही कुछ पसंद है और ये अंदर चली गई हैं। अनन्या को मैं आलू खिला रही हूँ, तो आलू और साथ में मैं उनको बोलना आना स्पीच में मैं सिखा रही हूँ कि आलू बोलो, तो वही वो कर रही हैं। तो बच्चे कहाँ अपनी ज़िद के आगे करते हैं, पहले खाएंगी फिर बात सुनेंगी, तो वही कर रही हैं। और अभी मैं आपसे मिल रही हूँ, सारा काम किचन का ख़त्म हो गया है। अभी बज रहे हैं रात के ग्यारह और मैं मलाई नि, निकाल के रख ली है मैंने और रख दी है सारी। और भगोने आज मेरा दूध ज़्यादा आ गया था, पूरा दो दिन का दूध आ गया था, तो फिर मलाई भी ज़्यादा हो गई। तो इस तरह से मुझे सारे दूध और मलाई अंदर रखने हैं। और इधर बोतलें उबल रही हैं क्योंकि बोतलों को भी मैं रात में ही उबाल के रख लेती हूँ दिन भर के लिए। और ये चाय मेरी बच गई थी तो ये चाय मांग रहे थे, तो मैंने कहा चाय गर्म करके मैं उनको दे रही हूँ। और ये है आलू मैंने उबाल के रखी हुई है, इनका मैं सुबह एक नाश्ता बनाऊंगी, आप देखिएगा। अमरूद का भी मैं क्या करूँगी ये आप अगले ब्लॉग में मेरे पता चलेगा। और ये देखिए, और मैंने सब चीज़ धुल उल के रख ली है और मेरा किचन पूरा क्लीन हो चुका है। और अभी टाइमिंग आपको दिखाते हैं कि क्या हो रही है। और ये मैंने अलग तरह का लिया हुआ है। कद्दू ये बोल रहे हैं। अभी आप टाइमिंग देख सकते हैं, बज रहे हैं पौने बारह। और अपने, मैंने अपने दूध को भी सुला दिया है। चलिए इसी के साथ आज का ब्लॉग समाप्त करते हैं। अगर आपको मेरा ये ब्लॉग पसंद आया हो तो लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा और अगर हो सके तो शेयर भी कर दीजिएगा। चलिए सभी को राधे राधे, जय माता दी, गुड नाइट।